राश्ट्र राजधानी दिल्ली और NCR में लोगों को सांस लेना मुश्किल हो रहा है प्रदूशन अपने भयानक स्तर पर पहुँच गया है हवा एतनी खराब हो गई है कि चारो तरफ धुएं और धुंद का गुबार ही नजर आ रहा है दिल्ली ही ने गुरुग्राम और नॉइडा में भी हवा एकदम से जहरीली बन गई है गुरुग्राम और नॉइडा के कई लागों में एर क्वालिटी इंडेक्स पांच सो के पार चला गया है बढ़ते प्रदूशन को देखते हुए दिल्ली सरकार ने 8 नवंबर तक प्राइमरी स्कूल को बंद करने का फैसला किया है साथी सरकारी दफ्तरों में 50% work from home का आदेश जारी किया गया आला कि इसके बावजूद बढ़ते प्रदूशन के चलते लोगों का दम खुट रहा है संभव है कि जल्द ही सरकार और इवन का आदेश ला सकती है दिल्ली में प्रदूशन का असर अस्पतालों में भी नज़र आ रहा है सरकारी अस्पताल में OPD में 30% तक मरीजों का इजाफा हो गया है बढ़े हुए मरीज सर्दी जुखाम और गले में खराश जैसी समस्य के वज़े से अस्पताल आ रहे है डॉक्टरों की माने तो सर्दी जुखाम और गले में खराश की वज़र बढ़ता प्रदूशन है सिस्टम ओफ एर क्वालिटी एंड वेदर प्रकास्टिंग और रिसेर्च के अनुसार दिल्ली में एर क्वालिटी इंडेक्स चार सो एकतिस श्रेणी में हैं जो कि काफी गंभीर मानी जाती है नॉयरा में एक्यूआई पाच सो एकतिस दर्च किया गया ये प्रदूशन की गड़त में बहुत ही खतरना स्तर है वहीं गोलोग्राम में 478 और धीरपूर के पास 534 दर्च किया गया है दिल्ली में वस्त एक्यूआई 431 दर्च होई ब्यूरो रिपोर्ट इंडिया है